नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम सेहत और जिंदगी में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, जिंदगी भी तब खुशनुमा लगती है जब आप लोग सेहतमंद रहते हैं, जब आपको कोई रोग नहीं होता है। आप खुद सोचिए, जब आपको कोई तकलीफ हो जाती है, एक छोटा सा रोग ही अगर आपको हो जाता है, सर्दी जुकाम की अगर हम बात करें, अगर वही आपको हो जाता है तो आप कितने परेशान हो जाते हैं। आप कोई ना कोई मेडिसिन का सेवन करते हैं, लेकिन क्या आपको आगे तक के लिए रिलीफ मिल पाता है? कितने लोग तो हमारे साथ ऐसे जुड़ते हैं जिन्हें 12 महीने सर्दी जुकाम लगा रहता है। तो दर्शकों, क्या समझना जरूरी है ये सोचिए। आप लोग घरेलू नुस्खे जब अपनाते हैं, यूनानी ट्रीटमेंट जब आप लोग लेते हैं, तो निश्चित ही आपकी हर एक बीमारी दूर हो सकती है, वो भी जड़ से। आप लोग हकीम साहब से बात करना चाहते हैं, उनसे जुड़ना चाहते हैं, तो फोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी tv स्क्रीन पे लगातार दिखाए जा रहे हैं। तो चलिए अब कार्यक्रम की यहाँ पे शुरुआत करेंगे और मिलकर स्वागत करेंगे अपने बेहद खास मेहमान का। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ अतिया हब्स के फाउंडर, प्रमोटर, रिसर्चर और हिंदुस्तान के सबसे काबिल, कामयाब और व्यस्त हकीमों में से एक हकीम सुलेमान खान साहब की। आइए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, जैसे कि हम हमेशा ही बात करते हैं कि घरेलू नुस्खे कितने कारगर होते हैं, जितने भी नुस्खे आप यहाँ पे दर्शकों को बताते हैं वो इसका इस्तेमाल जब करते हैं तो यकीनन वो बहुत ज़्यादा सेहतमंद हो जाते हैं। अब जैसे जैसे ठंड की शुरुआत और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो आज मैं आपसे यही जानना चाहूँगी व्यक्ति को किस तरीके से अपना ख्याल रखना चाहिए और वो कौन-कौन से ऐसे नुस्खे हैं जिन्हें उन्हें अपना लेना चाहिए।
देखिए, जो लोग सर्दी की वजह से तकलीफ़ में आते हैं उनमें इम्यूनिटी की कमी होती है।
हम्म। जी।
तो जिन चीज़ों में भी रोग प्रतिरोधक क्षमता है, ताकत है, वो चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए।
हम्म।
और क्या आदमी कोई चीज़ इस्तेमाल करे, इतने सारे नुस्खे मैं बताता हूँ और बड़ा परेशानी हो गई मुझे कि कोई शख्स ने मुझे एक डिब्बा दिखाया और उस पर लिखा हुआ था गोंद सियाह, और मैंने उसे खोल कर देखा तो उसमें एक काला सा गोंद तो था लेकिन गोंद सियाह नहीं था। मैंने उसे चख कर देखा तो उसमें एलवा था। एलवा एक काला सा रंग, बिल्कुल काले रंग का, एक गोंद टाइप का एक काला, काली अशिया है, काली चीज़ है, जो जायके में भी कड़वी होती है, लेकिन वो गोंद स्याह नहीं होता। एलवा एलोवेरा के छिलके से बनता है, एलोवेरा का छिलके से। तो जो लोग भी, मैं अगर गोंद स्याह किसी को बताता हूँ तो एलवा बेच रहे हैं लोग, और नेट से मंगाया था उन्होंने, तो जो भी देखें याद करके देखें कि वो गोंद स्याह नहीं है, लोग एलवा या कुछ और बेच रहे हैं। जो भी मैं आपको घरेलू नुस्खे बताऊं उनको सही लेना, असली लेना शर्त है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। तो कोई भी ना ले उससे, और अगर लें तो पूरी तस्दीक कर लें ताकि नकली चीज़ ना मिले। बहुत सारी चीज़ें नकली मिल रही हैं। एक शख्स ने मुझे वो दिखाया ज़ैतून का सिरका, और उसने एक ज़ैतून भी उसमें डाला हुआ था, ज़ैतून का पीस, लेकिन मैंने उसे चेक किया तो ज़ैतून का सिरका भी नकली था। जगह जगह ज़ैतून का सिरका और गोंद स्याह वगैरह नकली मिल रहे हैं। आपको, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपको पूरा फ़ायदा उठाना है तो असली चीज़ का प्रयोग करें।
बिल्कुल, चलिए इसी के साथ।